कई बार हम ऐसी सिचुएशन में फस जाते हैं जहां हमारे आद में कुछ भी नहीं होता हमारा नुकसान होना तो बिल्कुल तैह होता है अगर इसी प्रकार की सिचुएशन में हमारी जगे टोमी हो तो वो क्या करेगा? ये हम इस वीडियो में देखेंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते इस सीन को डिकोड करने से पहले मैं आपको इस सीन के जस्ट बाद का सीन दिखाता हूँ इस सीन में आपने देखा कि टोमी कितने गुस्टे और प्रेशर में है वो बस अकेला है और अपने अंदर का गुस्टा और दबाओ बिना किसी को दिखाए रिलीज कर रहा है अब चलते हैं हमारे मेन सीन पर जो इससे जश्ट पहले का है आपने टोमी को जितना डिस्ट्रेस्ट और गुस्टे में अभी देखा टोमी उतना ही श्यांत इस सीन में रहने वाला है इस वीडियो में आप अपने गुस्टे और दबाओ को गलत समय पर अपने चेहरे और मुमेंट्स पर दिखाने से बचना सीखेंगे तो दोस्तों अब इस से पहले के सीन पर आते हैं सबसे पहले टोमी की सिटिंग पोजिशन को देखो उसकी अपर बोडी रिलैक्स्ट है वो चेहर पर पूरा कबजा करके अपनी कमर टिका कर अराम से बैठ है कॉन्फिडेंट लोग चेहर पर अपना पिछवाडा एकदम पीछे चिपका कर और टांगे थोड़ा खोल कर बैठते हैं वहीं अंडर कॉन्फिडेंट व्यक्ति कभी भी अपनी कुरसी का पूरा प्रयोग नहीं करता वो अपनी तश्रीफ कुरसी के बीच में या आगे टिका कर बैठता है और अपने हाथों को टांगों के बीच में रखता है इंटर्विव के त्यारी करने वाले बच्चे इस चीज को अपनी बोडी लेंग्वेज में पक्का इंक्लूड कर लो ये आपको जरूर फाइदा देगा टोमी के सामने वाला बंदा भी अच्छी पोजिशन में बैठा है बस उसने अपने हाथ बांध रखे हैं जो इतना ठीक नहीं है अब इस वरत को देखो ऐसी बोडी लेंग्वेज गुसे को दर्शाती है उसका हाथों को ऐसे फोल्ड करना दिखाता है कि वो सामने वाले के किसी भी प्रकार के आर्गुमेंट के लिए ओपन नहीं है वहीं उसके अंदर गुसे या शिकायत से सम्मंदित कुछ चल रहा है और यहां टोमी को देखो यहां उसकी लाइफ खतम हो सकती है लेकिन तब भी उसके एटिचूड में कोई कमी नहीं है वो अपने आपको चोड़ा दिखा रहा है साथ ही वो रिलेक्ष्ट भी है यहां टोमी के दिलो दिमाग में अपना पब खोने की गरज है लेकिन वो बच्चों की तरह रो नहीं रहा उसके आई कोंटेक्ट को देखो सामने वाले बंदे उसके साथ कुछ भी कर सकते हैं लेकिन टोमी तब भी उनकी आँकों में देख रहा है साथ ही उसके चेहरे पर कोई टेंशन नहीं है इस वेब सीरीज को फोलो करने वाले लोग जानते ही है कि कोई भी डील में जो सबसे ज़्यादा दिर तक ठंडा रहता है वो जीतता है यहां टोमी ने हलके से अपनी पलके जपकाई यह उसको नर्वस और गुस्से में दिखने से बचाता है लोग गुस्से में और बेचायन होने पर ज़्यादा पलके जपकते हैं यहां उसकी बोलने की टोन को देखो वो कितने प्यार से अपनी बात बोल रहा है और अपनी बात पर जोर देने के लिए विस्पर कर रहा है इतना नुक्सान होने पर कोई और होता तो गुस्से या दुख में परेशान होकर चिला कर बात करता टोमी ने जिस अंदाज से बात की सामने वाले धीरे धीरे उसकी बातों में इंट्रेस्टी डोने लगे है इन दोनों के फेस को देखो और इस आदमी की टेडी गर्दन भी टोमी की बातों में उसका जागता हुआ इंट्रेस्ट दिखा रही है ये औरत अभी भी थोड़ी नर्वास है वो ऐसी सिचुएशन में भी मुस्कुरा रहा है मतलब टोमी सच में फेंटास्टिक है प्रेशर होया जान का खत्रा सबी सिचुएशन में बसने का बस एक ही रास्ता होता है जो अधिकतर लोग चाकर भी अपना नहीं पाते ये रास्ता है शांत रहे कर सोचने का टोमी यहां इतना शांत है कि इन दोनों को उसकी शांती सही डर लगने लगा है कई बार आपकी शांती आपके दुश्मन को भी सेल्फ डाउट में ला देती है तोमी ने यहां सब कुछ इग्नोर करके सबजेक्ट बदल कर इस आदमी को ये दिखा दिया कि टोमी उसको कुछ भी नहीं समचता है यहां आपने देखा इस होरत ने कितनी तेज पल के जपकाई मतलब वो अपने बेटे का नाम सुनकर और ज़्यादा डर रही है इसकी उपर उठी आईब्रोज, खुले हुए नाक के छेद और खुला मूँ दिखाता है कि वो हद से ज़्यादा नर्वस है आप मेंसे कुछ लोगों को अगर किसी लड़की से पहली बार बात करनी पड़ जाए तो आपका फेस भी ऐसा ही हो जाता है लेकिन लड़कियों को पसंद आते हैं ताकतवर और दबंग लड़के जो दिखने में शान्त हो इसलिए टोमी से कुछ सीखो यहां टोमी इस ओरत को डरा रहा है वो भी स्माइल के साथ बिल्कुल धीमी आवाज में और इस ओरत की शकल देखो भाई साब अंदर तक देहल गई है यहां टोमी ने उसका नाम लेकर बात की मतलब मामला अब परसनल होने तक भी जा सकता है टोमी के कनपट्टी पर इस आदमी ने बंदूक तो रख दी लेकिन टोमी बिल्कुल भी नहीं चोका चोकना तो दूर उसने अपनी मुंडी तक अपने अपने ही लाई यहां यह आदमी जितना एग्रेसिव है टोमी उतना ही श्यानत है टोमी ने उसको बिल्कुल भी भाव नहीं दिया यह औरत लंबे सांस ले रही है और इसके गले के खिंचाव को देखो मतलब अब टोमी की उसके परिवार की जानकारी और खतरनाक शांत एटिचूड से यह और ज़्याद़ अटेंशन में है यहां टोमी ने मजाक में उत्तर दिया और बंदूक वाले आदमी से पूरी आँखे कोल कर आई कोंटेक्ट बनाया इस वीडियो की शुरुआत में हमने देखा था कि टोमी कितना टेंशन में चला रहा टोमी अंदर से अब भी वैसा ही है लेकिन वो यह सब अपने चेहरे पर बिलकुल नहीं आने दे रहा और अब तो वो यह सब ढखने और स्माइल बरकरा रखने के लिए मजाक का सारा ले रहा टोमी ने सिगरेट और माचिस को सामने की टेबल पर रख दिया उसने ऐसा इसलिए किया ताकि इस टेबल के इस तरफ बैठ कर वो सामने वालों से बराबरी से बात कर सके टोमी सिदा पॉइंट पर आ गया और उसने सिंपल तरीके से पूछने की बजाए आँखों में आखे डाल कर स्टाइल से पूछा इस चुने हुए बंदे को किसले चुना गया यहाँ पर इस ओरत ने टोमी से बत्मीजी से बात की उसने गाली भी दी और टोमी को जिपसी बोला जैसे भारत में धर्म, जाती या किसी राज्या का होने पर किसी बंदे को गाली दे देते हैं जिपसी उसी तरह की एक गाली है जो रोमानी वन्ष के लोगों को दी जाती है इस पर टोमी ने क्या जवाब दिया? कुछ भी नहीं आगे इन लोगों में क्या बादचीत हुई? वो तो इस वेब सीरीज में नहीं बताया गया है लेकिन टोमी ने इस पूरी कनवर्शेशन में जिस तरह अपने इमोशन्स को डखा वो काभील ये तारीफ था तो हमने इस वीडियो में क्या सिखा? पॉइंट नमबर वन रोना धोना चिलाना फ्रस्टेशन निकालना ये सब अकेले में करो दुश्मन के सामने तो भूल कर भी ये सब मत करना दरना तो बिलकुल बंद कर दो पॉइंट नमबर टू जब भी चेयर पर बैठो खुल कर बैठो और बैठते ही पूरी चेयर को अपने शरीर से घेर लो अपने हाथों को अपनी टांगों के बीच में गलती से भी मत जाने पॉइंट नमबर तीन जहां आप कुछ नहीं कर सकते वहां confident body language के साथ चुप चाप eye contact बना कर बैठो आपकी आँखें और body आपके लिए free में negotiations कर देंगे तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही आपको अगली वीडियो किस चीज पर चीए जरूर लिखें मिलते हैं अगली वीडियो में जैहिन